हाय, नमस्कार। मैं फिर ये वीडियो लेके आपके सामने आया हूँ कि कैसे अपने अभी अध्यापक अभी फिर पुरजोर से परेशान हैं। एक नई समस्या उनके सामने आ गई है कि ACR, अपना ACR हम लोग एजुकेशन पोर्टल में कैसे भरें। तो एजुकेशन पोर्टल में ACR भरने के लिए सबसे पहले तो हमें अपना यूनिट आईडी, उस ACR भरने के लिए हमें अपनी यूनिट आईडी चाहिए होगी। और यूनिट आईडी के बाद हमें अपनी, जब हम यूनिट आईडी के बाद अपना एक फेज़ जब उसमें समाप्त कर लेंगे तो दोबारा हमें चाहिए होगा कि उसमें एम्प्लॉय आईडी। तो इन सबको अगर आपके पास ये सब चीज़ें उपलब्ध हैं तो आप अपना ACR अपने घर से भी भर सकते हैं। ये चाहें तो अपना ACR को अपने घर से फिलअप कर लें। और कुछ चीज़ें हैं, कुछ तरीके हैं जो शायद मैं आप लोगों को इसमें बताने जा रहा हूँ, और शायद आप लोग वो सीखकर या उस तरीके से करने के पश्चात आपके लिए वो भरना बड़ा आसान हो जाएगा। तो ACR भरने के लिए हमें सबसे पहले अपने सिस्टम में जाना है या मोबाइल में जाएंगे हम, और उसमें हम अपने ब्राउज़र को खोल के हम लिखेंगे एजुकेशन पोर्टल UK। अब इसमें जब हम एजुकेशन पोर्टल यूके में आते हैं तो हम पहले ही लिंक में हम उसको अपना सेलेक्ट कर लेंगे। अब उस लिंक में आने के पश्चात जैसे ही वो लिंक हमारा खुल जाता है तो हम उसमें अपना यूनिट आईडी जो हमें अपने ब्लॉक से मिलेगी, अपने ब्लॉक से अपनी यूनिट आईडी ले लें, और उस यूनिट आईडी को का डिफ़ॉल्ट पासवर्ड जो होता है वो होता है admin@123। तो हमने लॉगिन करना है। लॉगिन here, जहाँ पर मेरा कर्सर है वहाँ पर मैंने बताया आपको, वहाँ पर से लॉगिन करेंगे और यहाँ पर हम यूज़र आईडी लिख देंगे। अब मेरी यूज़र आईडी मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ और उसमें आपको बताऊँगा कि कैसे हम लोग इस चीज़ को फिल करेंगे और क्या क्या इसमें हमने फिल करने के लिए कॉलम भरे जाने हैं और किस तरीके से भरे जाने हैं, और कुछ स्क्रीनशॉट भी आपको दे दूंगा ताकि आप उससे हेल्प होप की हो जाए। 108256P012 और जब ये अपना पासवर्ड इसमें बना लीजिए और बनाने के बाद जब इसको खोलेंगे तो ये कैप्चा आप रिफ्रेश कर लीजिए, इस कैप्चे को डालिए और लॉगिन कर लीजिए। अब लॉगिन करने के पश्चात इसमें दो तीन चीज़ें आपको दिखेंगी। आप कैसे इसमें अंदर एंटर करना है, आपको एम्प्लॉय में जाना है और ACR में आना है। एम्प्लॉय में जाने के बाद जब आप ACR में आएंगे तो ACR में जहाँ पर ये अभी दोनों कॉलम है, ये फील्ड की जगह not status जो होगा not filled करके आ रहा होगा। अब इस स्टेटस को फिल करने के लिए, इस स्टेटस को देखने के लिए हम अभी मैं आपको इसको खोल के दिखाता हूँ कि हम इसको कैसे भरना है हमने इसमें, और कुछ स्क्रीनशॉट भी मैं आपको दे दूंगा और समझा दूंगा। तो ऐड न्यू में जाएंगे। ऐड न्यू में जाने के पश्चात जैसे हम प्रतिवेदक अधिकारी का नाम और जिनके अधीन आपने कार्य किया है, मतलब यहाँ पर जो बनेगा, यहाँ पर जो प्रतिवेदक अधिकारी बनेगा वो उस स्कूल का प्रधानाध्यापक बनेगा। तो उस स्कूल का प्रधानाध्यापक का नाम यहाँ पर आना है, चाहे वो कार्यकारी हो, चाहे वो फिर फ्रेश अपॉइंटमेंट या फ्रेश प्रिंसिपल हो। तो उसका नाम लाने के लिए हमने क्या करना है, डेट्स हम देख लेंगे, 1/4/2021, 31/3/2022। इन डेट्स में भरने के पश्चात हमने पद भरना है, नाम भरना है, और सॉरी संस्था भरनी है, जिला भरना है और जिला ब्लॉक भरना है। ब्लॉक के बाद जो संस्था आएगी वो हमारी अगर प्राइमरी है तो हम प्राइमरी, और जूनियर है तो जूनियर। उसके बाद हमने जैसे हम फिर हमारे स्कूल का नाम आ जाएगा, फिर हमारे स्कूल के नाम के बाद प्रतिवेदक अधिकारी में हम अपना नाम लिख लेंगे, भर लेंगे, सॉरी। भरने के पश्चात हम नीचे को जाएंगे तो दूसरा फिर हमने जो इसमें समीक्षक अधिकारी के बारे में भरना है, वो समीक्षक अधिकारी हमारे ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर जो जिस ब्लॉक में होंगे उस ब्लॉक के एजुकेशन ऑफिसर इस कॉलम का उनके नाम के द्वारा भरा जाना है। तो 1/4/2021 से 31/3/2022 डेट्स का बिल्कुल ख्याल रखिए। और इसमें हम पद जो होगा हमारा तो टीचिंग होता है, यहाँ पर जो समीक्षक अधिकारी होंगे ये नॉन टीचिंग होंगे। ऑफिस होगा, ब्लॉक होगा, जिला होगा, और उसके बाद बी ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर और उनका नाम। थर्ड जो आएगा हमारा स्वीकृति अधिकारी, तो हमारे स्वीकृति अधिकारी में थर्ड जो कॉलम होगा वो होगा इसी में 1/4/2021 डेट्स होगी और 29/12/2021 तक। और स्वीकृत अधिकारी हमारे इस समय डीजी होंगे, डिप्टी डायरेक्टर, और स्वीकृत अधिकारी का जनपद उसी के अनुसार हो जाएगा और जिला भी भरने के पश्चात जो ऑफिस होगा ये भी इनका ऑफिस भरने के पश्चात इनके जो ये भी नॉन टीचिंग में होंगे इनका नाम आ जाएगा और इनको भी सेव कर लेंगे। थर्ड फोर्थ की जरूरत जिसको पड़ेगी वो भरेंगे, वरना इससे बाहर आ जाएंगे। ऐसे ही आप ध्यान से देख लीजिए। इसको करने के पश्चात दोबारा हम ऐसे ही अपने सेकंड एम्प्लॉय की ACR को फिल कर लेंगे या उससे करवा लेंगे। थर्ड, अब थर्ड कॉलम है, इसमें हम अपनी ये जो एम्प्लॉय आईडी है जिसको मैं दिखा रहा हूं अपने कर्सर से, इस एम्प्लॉय आईडी को नोट कर लेंगे। जैसे मान लिया मेरी है 149028, तो मैंने इसको नोट कर लिया और इसको यहाँ पर जब हम भर लेंगे तो ये फील्ड आ जाएगा। और इसको जब हमने इसको नोट कर लिया तो हम इसको लॉग आउट कर देंगे जी। इसको लॉग आउट करने के बाद अब हमने यूनिट से काम नहीं करना, अब हमने एम्प्लॉय आईडी पे जाना है और एम्प्लॉय आईडी पे हमने उस एम्प्लॉय आईडी को भर देना है। इसके बाद हम वही काम करेंगे, अपना पासवर्ड एंटर करेंगे और अब की बार यूनिट से ना जाके एम्प्लॉय से जाएंगे। एम्प्लॉय से जाने के बाद हम अपना जो ये कैप्चा है इसको फिल करेंगे 83 ये। तो अब ये मेरी ACR section खुल गया। ACR section में अब मुझे यहाँ पर ACR भरना है, अपना ACR भरना है। तो सबसे पहले हम अपना ACR भरने के लिए हम ई फाइल ACR self में जाएंगे। यहाँ पर जो भी हमारी इस गोपनीय आख्या को यहाँ पर जहाँ पर लिखा है, यहाँ पर लिखा आया होगा स्वीकार करें, इस गोपनीय आख्या को हम स्वीकार करेंगे और स्वीकार करने के पश्चात हम गोपनीय आख्या प्रपत्र भरें लिखा आएगा, उसमें जाएंगे। तो मैं कुछ स्क्रीनशॉट इसके भी डाल दूंगा। उस स्क्रीनशॉट को अगर हम देखेंगे तो वहाँ पर बहुत सी चीज़ें आई होंगी, जैसे कि मैं आपको दिखा दूं उस सेक्शन में उस सेक्शन में I think it download नहीं, पिक्चर मॉड्यूल, उस सेक्शन में ये पिक्चरें आपको शो इस तरीके से आपको शो होगा। आप इसको देख लीजिए। इसको इस विवरण को आपने नहीं भरना है। इसके बाद सेकंड विवरण आ जाएगा, ये अकादमिक मूल्यांकन। यहाँ पर आपने किसी कक्षा एड न्यू में जाएंगे, एड न्यू में जाने के बाद आपने क्लास भरेंगे, कक्षा भरेंगे, कहाँ से कहाँ तक वो है, जूनियर है तो 6 से 8 तक, प्राइमरी है तो 1 से 5 तक, और उच्चतम फिर विषय भर लेंगे। विषय सब्जेक्ट मान लिया आप, सपोज that आप 5वीं क्लास की मैथमेटिक्स का या गणित का पेपर ले रहे हैं, मैथमेटिक्स का, तो आपने वो भरना है और उसका रिजल्ट भरना है 21-22 का। उस रिजल्ट को भरने के पश्चात हमने ये खुद डिसाइड कर लेगा इसको अंक कितने मिलने चाहिए। वो मिलने के पश्चात इसमें नीचे से जो कॉलम है उनको संपूर्ण भरने के पश्चात जब आप इसको पूरा भर लेंगे, तो इसको भरने के पश्चात जब आप ये पूरा भर लेंगे तो इसको इसमें एक सेक्शन आएगा, यही सारे सेक्शन पूरे करने के पश्चात इसमें एक सेक्शन आएगा कि सेव में आएगा। इस सेक्शन को जब आप सबमिट करेंगे, इस सेक्शन में फाइनल सबमिट जब करेंगे तो ये ACR हमारे यहाँ पर से निकलकर हमारे ऑफिस रिपोर्ट में दिखेगी। अब ऑफिस रिपोर्ट में देखने का प्रक्रिया कि आपने कैसे ऑफिस रिपोर्ट में भी देखनी है, तो ऑफिस रिपोर्ट में देखना भी बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि हमने ये भर दिया हो गया काम, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। इस रिपोर्ट को फिर हमने अपनी ऑफिस रिपोर्ट में देखना है कि हमारी ऑफिस रिपोर्ट में ये जो चीज़ आएंगी ये कहाँ पर आएंगी। अब जब हम ये अपना भी भर ले रहे हैं, ऐसी दो आख्या हमारी अपनी आएंगी, अपनी आने के बाद हम सॉरी मेरी और मेरी सहायक की आई, तो उसके बाद दो आख्या, तो उसके बाद हम आगे को जाएंगे तो इसमें हमने लॉग आउट करना है और दोबारा इसको खोलना है। दोबारा किस तरीके से खोलना है, वही एम्प्लॉय सेक्शन में खोलना है हमने इसको दोबारा, यानी हमने 14 90 28 एम्प्लॉय D 37 9A। अब दोबारा इसको खोलने का, अब जब हमने ये गोपनीय आख्या इस तरीके से भर देंगे तो इसको खोलने के बाद हम दोबारा इसमें जाएंगे। अब इस रिपोर्ट को हमने अपनी ऑफिस रिपोर्ट में देखना है। ऑफिस रिपोर्ट में जब हम इसको क्लिक करते हैं, जब हमने पूरी आख्या भर दी तो हमने आख्या वर्ष लिखना है यहाँ पर 21-22, पेंडिंग और प्रतिवेदक, इस चीज को सर्च करना है। तो यहाँ पर अभी मेरा कोई डाटा नहीं है क्योंकि मैंने ये इसको आगे को और आगे की ओर को भर दिया है, भेज दिया है। तो हाँ, अब आप लोगों के उसमें ये यहाँ पर एक डाटा आएगा, वो किसका आएगा, आपका और आपके सहायक का। तो जो उसमें हेड होगा वो अपनी समीक्षा फिर लिखेंगे, अपने नंबर्स फिर देंगे और उसको स्वीकार करके आख्या भरने के पश्चात उसको हम सेंड कर देंगे समीक्षक को। तो उसमें फिर हम प्रतिवेदक उस चीज़ को समीक्षक को दे देंगे और समीक्षक के बाद वो स्वीकृत होके हमारे पास ACR reports आ जाएंगी। तो इस तरीके से अपना ACR भरें। जिस किसी को परेशानी होती है वो ACR मुझसे भरवा सकता है और वैसे ही स्वयं भरना चाहिए। और ध्यान रखें, इसको साइबर से भरवाते हैं तो इतने स्टेप इसमें होने हैं और इन स्टेप को परिपूर्ण रूप से भर लीजिए। बहुत सी चीज़ें इसमें आपको गलत मिलेंगी, हो सकता है क्योंकि आपके शायद इसमें वेतन का हमारा लेवल नहीं चढ़ा हुआ है, हो सकता है हमारी प्रोफाइल सही ना हो, तो इसको अपने ब्लॉक स्तर पर जाकर इसको सही करवा लें और इस तरीके से इसको भर के अपनी 2021-22 की आख्या पूरी करें। धन्यवाद।